Hello students, good morning. Today we will discuss about budget set और बजट मैप, यानी कि बजट सेट और बजट मैप क्या होता है, ठीक है। Budget set means it is a combination of different budget line, यानी कि बजट सेट जो होता है वो डिफरेंट कॉम्बिनेशन होता है बजट लाइन का, ठीक है। या बजट मैप जो होता है डिफरेंट कॉम्बिनेशन होता है बजट मैप का, ठीक है। जैसे कि ये डायग्राम है, ठीक है, ये है ओ ओ एक्स एक्सिस और ये है ओ वाई एक्सिस, ठीक है। अब जो है ये मैं कलर जो कर रहा हूँ ग्रीन कलर का, यही हम हमारा जो होगा बजट सेट होगा, ठीक है। ये जो ये लाइन है, ये दूसरा लाइन मैंने खींचा, ये तीसरा लाइन खींचा, तो ये डिफरेंट बजट लाइन है, तो इसको ही हम क्या कहते हैं, बजट सेट कहते हैं या बजट मैप कहते हैं, ठीक है। इसको हम बजट सेट और मैप कह सकते हैं, ठीक है। अलग अलग कॉम्बिनेशन है बजट लाइन का, तो उसको ही हम कहते हैं डिफरेंट बजट सेट और बजट मैप। और ये क्यों बनता है, क्योंकि आपका अगर इनकम इंक्रीज होगा, इनकम इंक्रीज होने की वजह से आप goods X and goods Y का ज़्यादा डिमांड करोगे तो आप इस लाइन पे जाओगे, आपका इनकम डिक्रीज होगा तो आप ये लाइन पे रहोगे, ठीक है। तो इसलिए जो है बजट सेट और बजट मैप बनता है। इसके बाद हम बात करेंगे फीचर्स ऑफ बजट लाइन, यानी कि उसकी प्रॉपर्टीज़ कौन कौन सी है, क्या क्या उसके फीचर्स है बजट लाइन के, ठीक है। तो सबसे पहला पॉइंट जो यहाँ पे दिया गया वो दिया गया budget line is a straight line curve. ये जो बजट लाइन कर्व है वो क्या कैसा होता है, इस तरह से स्ट्रेट लाइन कर्व होता है, ठीक है, स्ट्रेट लाइन कर्व के होता है, ठीक है। जो सेकंड है budget line is always downward sloping. और दूसरी चीज़ कि बजट लाइन जो है हमेशा कैसा होता है, डाउनवर्ड स्लोपिंग होता है। क्यों होता है, क्योंकि चीज़ों के बीच में इनवर्स रिलेशनशिप होता है, ठीक है। That's why the budget line is always downward sloping. क्यों डाउनवर्ड स्लोपिंग होता है, क्योंकि हमने गुड्स एक्स और गुड्स वाई के बीच में हमने क्या देखा था, इनवर्स रिलेशनशिप है, ठीक है। इनवर्स रिलेशनशिप मीन्स आप अगर गुड एक्स का ज़्यादा चीज़ कंज्यूम करोगे आपको गुड वाई का जो है चीज़ों को आपको सेक्रीफाइस करना होगा, इसलिए जो है ये जो लाइन होता है वो डाउनवर्ड स्लोपिंग होता है। कोई सा भी डायग्राम है जिसके बीच में इनवर्स रिलेशनशिप है, जैसे डिमांड का डिमांड कर्व भी आप देखोगे तो इस तरह से जो है डिमांड कर्व भी आपको जो है डाउनवर्ड स्लोपिंग देखने को मिलेगा। क्यों देखने को मिलता है डिमांड कर्व डाउनवर्ड स्लोपिंग, क्योंकि प्राइस और डिमांड के बीच में कैसा रिलेशनशिप है, इनवर्स रिलेशनशिप है, इसलिए जो है आपको जो है प्राइस एंड डिमांड के बीच में भी आपका जो डायग्राम बनेगा वो इस तरह से बनेगा। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। बजट सेट और बजट मैप हमने डिस्कस किया, उसके बाद हमने उसके फीचर्स के बारे में डिस्कस किया। अगर फिर भी अगर कोई डाउट हो ये टॉपिक से रिलेटेड तो you can ask me on my WhatsApp number. Okay, thank you.